सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल jj classes mewad में। आज हम हल कर रहे हैं प्रखर 2 ब्रिज कार्यपुस्तिका हिन्दी कक्षा 8 2022। इसमें हल करेंगे मध्यावधि मूल्यांकन मिडलाइन असेसमेंट, जो पेज नंबर 45, 46 और 47 पर है। आइए शुरू करें। इससे पहले आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले हल आपको मिलते रहें। पहला, दिए गए समानार्थी शब्दों को उनके संबंधित शब्द से मिलाइए। समानार्थी शब्द होगा भू, धरा, वसुंधरा, ये होगा, ये हैं धरती के पर्यायवाची, धरती से मिलाएं। पवन, समीर, वायु, ये पर्यायवाची हैं हवा के, हवा से मिला दें। चांद, हिमांशु, सुधाकर, ये चंद्रमा के पर्यायवाची हैं, चंद्रमा से मिला दें। प्रश्न नंबर 2 देखें। नीचे दिए गए तत्सम शब्दों को तद्भव रूप लिखिए। कर्ण, कर्ण यानी कान। नासिका, नासिका यानी नाक। ग्रीवा, ग्रीवा यानी ग्रीवा यानी जीवा, जीभ या जिह्वा। अक्षी यानी आँख। हस्त यानी हाथ। अग्नि यानी आग। प्रश्न नंबर 3 है, संयुक्ताक्षर युक्त शब्दों में से संयुक्ताक्षर ढूंढ कर लिखिए। अब संयुक्त इसमें देखिए संदर्भ, कर्तव्य, कर्तव्य में है ज्ञ सं, ये बना है जे और ये से। वक्षस्थल, इसके बाद है श्रमिक, श्रमिक के बाद है पत्र, अक्षुण, ज्ञानी, क्षमा, त्रिभुज और विश्राम। ये हैं संयुक्ताक्षर। प्रश्न नंबर 4 है, निम्नलिखित कथनों के लिए उनके नीचे की पंक्ति में प्रश्न बनाइए। के राम मुस्कान का पड़ोसी है, तो इसका प्रश्न होगा राम किसका पड़ोसी है।
ख, ललिता सब्जी सब्जी लेने बाजार जाती है। प्रश्न बनेगा, ललिता क्या लेने बाजार जाती है? पांचवा, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। के, जो नियम के अनुसार है वो होगा नियमानुसार। ख, जो ईश्वर में विश्वास रखता है आस्तिक। ग, जो पढ़ा लिखा न हो अनपढ़। ग, जो शर्माता बहुत है शर्मीला। प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छांट कर लिखिए। सीता सुंदर लड़की है, ये इसकी विशेषता बता रहा है। सुंदर, ये हो गया विशेषण सुंदर। वह तेज दौड़ता है, इसमें विशेषता है तेज, तेज हो गया विशेषण। प्रश्न नंबर सात, नीचे दिए गए वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। ए, राम अपने विद्यालय गई, तो इसका शुद्ध रूप होगा राम अपने विद्यालय गया। ब, वह तेज दौड़ती हुई पास आया, तो यह यहाँ होगा वह तेज दौड़ता हुआ पास आया, इसका शुद्ध। प्रश्न नंबर आठ, दिए गए शब्दों को छांट कर उचित स्थान पर लिखिए। प्रसन्नता, स्नेह, रमेश, लालच, बालक, सूरज, गरीबी, सीता, बाहर, होली, पुस्तक और नदी। अब इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगे रमेश, सूरज, सीता और होली। जातिवाचक होंगे बालक, पुस्तक, नदी और बाहर। भाववाचक होंगे प्रसन्नता, स्नेह, लालच और गरीबी। प्रश्न नंबर नौ देखें। देखो, समझो और लिखो। मिठाई, मिठाइयाँ, तो यहाँ एक वचन है, यहाँ बहुवचन है, तो टोली की होगी टोलियाँ। माला का बहुवचन होगा मालाएँ। सभा का होगा सभाएँ। चीज़ का बहुवचन होगा चीज़ें। औरत का बहुवचन औरतें। पैसा का बहुवचन पैसे। वादा का बहुवचन वादे। प्रश्न नंबर दस, दिए गए शब्दों के उचित उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाइए। जोर का हम आगे उपसर्ग लगा दिया कम, कमजोर। देश के आगे स्व उपसर्ग लगवाएं, स्वदेश। पुत्र के आगे सु उपसर्ग, सुपुत्र। धन के आगे नी उपसर्ग, निर्धन। इसी प्रकार ग्यारहवा है, नीचे कुछ प्रत्यय दिए गए हैं, उनको उचित शब्दों के साथ लगाकर नए शब्द बनाएं। जैसे ईया, ईया से बनेगा गुड़िया। वान से धनवान, शाली से बनेगा प्रतिभाशाली और ई से बनेगा शब्द धनी। बारहवां, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। राजा रवि वर्मा भारत के ख्याति प्राप्त चित्रकार थे। उनका जन्म केरल के एक छोटे से गांव में हुआ था। उन्होंने भारतीय पौराणिक कथाओं पर चित्रों का निर्माण किया। उनके चित्रों में पौराणिक नायिकाएं ही मुख्य विषय रही हैं। इन्होंने दुष्यंत, शकुंतला, नल, दमयंती एवं महाभारत कथाओं पर विशेष चित्र कार्य किए हैं। हंस दमयंती राजा रवि वर्मा की सबसे प्रसिद्ध कृति है। राजा रवि वर्मा एक चित्रकार ही नहीं अपितु एक देशभक्त भी थे। इनका देहावसान 2 अक्टूबर 1906 को हुआ। अब इसके आगे कुछ प्रश्न हैं, उनको हल करते हैं। राजा रवि वर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो उत्तर होगा केरल के एक छोटे से गांव में हुआ। दूसरा है, इनका सबसे प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? उत्तर होगा हंस दमयंती इसका प्रसिद्ध चित्र है। गह है, गद्यांश में कोई एक वाक्य छांट कर लिखिए जिसमें संबंध बोधक शब्द का प्रयोग किया है। तो इसका उत्तर होगा उनका जन्म केरल के, इसके नीचे अंडरलाइन के, ये संबंध बोधक केरल के एक छोटे से गांव में हुआ था। गए, देहावसान किन दो शब्दों से मेल से बना है? तो उत्तर होगा देह प्लस प्लस देह तथा अवसान। प्रश्न नंबर तेरह है इसमें, स्वयं को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सिरोही कक्षा नौ की छात्रा मानते हुए शुल्क मुक्ति हेतु प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखें कि मैं स्कूल की फीस नहीं भर सकती, इसका प्रार्थना पत्र है ये। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सिरोही। विषय होगा शुल्क मुक्ति चाहने हेतु। महोदय जी, उपयुक्त विषय अंतर्गत निवेदन है कि मैं कक्षा नौवीं की छात्रा हूँ। मेरी आर्थिक स्थिति दयनीय यानी कमज़ोर यानी गरीब है, अतः मुझे शुल्क मुक्ति प्रदान करने का कष्ट करें। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारी शिष्या, जो भी नाम हो यहाँ लिख दें, कक्षा नौ। ये था मध्यावधि मूल्यांकन मिडलाइन असेसमेंट, जो कि पेज नंबर पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस पर है। स्क्रीन पर जो प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा है उसमें हमने सभी कार्यपत्रक, आकलन पत्रक, बेसलाइन, मिडलाइन सभी के हल हमने उसमें डाल रखे हैं। वहाँ से आप सभी के हल एक साथ भी देख सकते हैं। इसका हल अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।